के दिशा सालियान और सुषान सिंग केस के बारे में कर राहूल शेवाले जी ने जो खासदार है उन्होंने सांसद है उन्होंने लोग समा में मांग की कि जो एईू नाम का जो व्यत्ती है वो अधित्य उद्धाव ठाक रहे है जिसको जिसने रिया चतिनवेदी को 44 कॉल किये हम लोग पहले दिन से बोल रहे हैं कि ये सुषान सिंग और दिशा सालियान के केस में जिस मंत्री का इन्वर्मेंट है जिस बारे में बिहार पुलीस ने भी रिपोर्ट तैयार की है उनका नाम अधित्य धाकरे का नाम बिहार पुलीस ने भी लिया था सुप्रीम कोट में इस बारे में मेंशन हुआ था कि तभी के चीफ मिनिस्टर का बेटा उस केस में इन्वर्ड है यह सुप्रीम कोट का डॉक्यूमेंट है डॉक्यूमेंटर है यह तो इतना सब होने के बाद अगर सची में सच बाहर आना होगा तो जैसे शर्दावाल करके मुर्डर के बाद अधित्य ठाकरे की नार्कोटेस्ट होनी चाहिए जिससे सच भार आएगा और दूट का दूट पानी का पानी हो जाए दिशा साल्यान और सुषान सिंग केस के बारे में करल राहूल शेवाले जी ने जो खासदार है उन्होंने शांसद है उन्होंने लोग सभा में मांग कि जो एउ नाम का जो व्यक्ति है वो अधित्य उद्दाव ठाकरे है जिसको जिसने रिया चतुनवेदी को 44 कॉल किये हम लोग पहले दिन से बोल रहे हैं कि ये सुषान सिंग और दिशा साल्यान के केस में जिस मंत्री का इंवर्मेंट है जिस बारे में बिहार पुलीस ने भ मेंशन हुआ था कि तभी के चीफ मिनिस्टर का बेटा उस केस में इनवर्ड है ये सुप्रीम कोट का डॉक्यूमेंट है डॉक्यूमेंटर है ये तो इतना सब होने के बाद अगर सची में सच बाहर आना होगा तो जैसे शर्दावाल करके मुर्डर के बाद आफताब का ना पार को टेस्ट होनी चाहिए जिससे सच भार आएगा और दूद का दूद पानी का पानी हो जाए जिशा साल्यान और सुषान सिंग केस के बारे में कर राहूल शेवाले जी ने नो खासदार है उन्होंने शांसद है उन्होंने लोगसमा में मांग कि के जो एयू नाम का जो व्यक्ति है वो अधित्य उद्दाव ठाकरे है जिसको जिसने रिया चतुनवेदी को 44 कॉल किये हम लोग पहले दिन से बोल रहे हैं कि ये सुषान सिंग और दिशा साल्यान के केस में जिस मंत्री का इन्वर्मेंट है जिस बारे में बिहार पुलीस ने भी रिपोर्ट तैय तबी के चीफ मिनिस्टर का बेटा उस केस में इन्वर्ड है ये सुप्रीम कोट का डॉक्यूमेंट है डॉक्यूमेंटर है ये तो इतना सब होने के बाद अगर सची में सच बाहर आना होगा तो जैसे शर्दावाल करके मुर्डर के बाद आफताब का नार्को टेस्ट करने के बाद सच्चा ही भार आई वैसे ही दिशा साल्यान और सुषान सिंग राजपूत के केस के बारे में अधित्य ठाकरे की नार्को टेस्ट होनी चाहिए जिससे सच भार आएगा और दूट का दूट पानी का पानी हो जाए